आप सभी को Dussehra की हार्दिक शुभकामनाएं। और आज मैं आप लोगों के साथ कोई रेसिपी लेकर के नहीं आई, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ अपने लंच की थाली। आई I mean mean, आज Dussehra के मौके पे मैंने अपने लंच में क्या बनाया वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो मैं बिहार से हूँ, मैं रहती नोएडा में हूँ और आज के दिन बिहार में ऑलमोस्ट हर घर में ये सेम डिशेस बनी होंगी। आई सबसे पहले है कढ़ी, जो कि कढ़ी पकौड़ा नहीं है, ये बूंदी कढ़ी है। क्योंकि आज मैं अलग से पकौड़े बनाई हूँ तो मैं कढ़ी पकौड़ा पर्टिकुलरली नहीं बनाई, बूंदी कढ़ी बनाई हूँ। अगर आपको बूंदी कढ़ी की रेसिपी लेनी हो तो आप मेरे YouTube channel पे जा कर के सर्च कर सकते हो, मैंने ऑलरेडी वहाँ पे शेयर कर रखा है। कढ़ी के बाद सब्ज़ी में मैंने बनाई आलू और परवल की सब्ज़ी। बहुत ही डिलीशियस सब्ज़ी लगती है ये आलू परवल। वहाँ अक्सर आई I mean mean, हमारे यहाँ जब कोई ख़ास दिन होता है तो ये सब्ज़ी बनती बनती है, बहुत मज़ेदार है। बट अभी तक मैंने इसकी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर नहीं करी हूँ, तो अगर आपको आलू परवल की सब्ज़ी की रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट करना, मैं ज़रूर आपके साथ शेयर करूँगी। सूखी सब्ज़ी में मैंने आज बनाया अचारी करेला। बिल्कुल सही सुना, आज मैं बनाई हूँ अचारी करेला। इसमें कोई अचार का मसाला डालकर नहीं बनता ये, इसमें कच्चे आम डाल कर के बनाई है और इतनी मज़ेदार लगती है ये खाने में कि जिसे करेला नहीं भी पसंद है वो भी उंगलियां चाट चाट कर खाता है। तो इसकी भी रेसिपी अगर आपको चाहिए तो मुझे बताना, मैं आपके साथ शेयर करूंगी। और आज के दिन इनफैक्ट बिहार में हर स्पेशल डे के दिन ये तो बनती बनती है और इसे हमारे यहाँ कहते हैं तरुआ। हर घर में अलग-अलग तरह के तरुआ सर्व की जाती है, जिसे यहाँ पे आई I mean mean, Bihar से बाहर पकौड़े बोलते हैं या पकौड़ियाँ बोलते हैं। तो आज मैं बनाई हूँ गोभी, आलू और बैंगन की पकौड़ियाँ। बहुत ही क्रिस्पी बनकर रेडी हुई हैं और इतनी मज़ेदार खाने में लगी कढ़ी चावल के साथ कि बहुत मज़ा आया आज का लंच खा करके। साथ में मेरी सबसे favourite green chutney, I mean धनिया पुदीने की चटनी है, जिसमें नींबू डला है, लहसुन डला है, लाल मिर्च हरी मिर्च भी डली है। तो आज की थाली मैंने आप लोगों के साथ शेयर करी, Dashara स्पेशल थाली जो हमारे घर में तो सबको बहुत पसंद आई। तो आपने आज Dussehra कैसे सेलिब्रेट किया मुझे ज़रूर बताएं कमेंट करके। आपके घर में क्या-क्या बनी और यूजुअली क्या बनती है स्पेशल डे पे वो भी मुझे बताएं। तो वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं कल फिर मिलती हूँ आपसे, तब तक के लिए बाय बाय।